कलेक्शन, सबसे पहले कलेक्ट करना पड़ता है, इकट्ठा करना पड़ता है, then selection, फिर आपको सेलेक्ट करना पड़ता है, then work, फिर आपको काम करना है और इसके बाद रिकॉर्ड बनाने हैं। तो हम लोग सर दो महीने से सिलेक्शन का काम कर रहे हैं, कलेक्शन का काम कर रहे हैं, और अभी ये दिसंबर मंथ तक पूरा चलेगा कलेक्शन का काम, पूरे दिसंबर मंथ चलेगा कलेक्ट करने का काम। और ये दिसंबर मंथ जब कलेक्ट हो जाएंगे तो फिर हम लोग पंद्रह जनवरी तक सेलेक्ट कर लेंगे, और इसके बाद अगले दो महीने मार्च, फरवरी, मार्च और अप्रैल, तीन महीने, अगले तीन महीने में ए टी एच तक चले जाएंगे। अब कोई संदेह नहीं रह गया क्योंकि टेस्ट हो चुका है, कोई भी संदेह नहीं रह गया। जब तीन दिन में फिफ्टी परसेंट ग्रो कर सकता है तो आप समझ सकते हैं कि अभी हमारे पास टोटल साढ़े चार महीने हैं, साढ़े चार महीने यहाँ से। <clears throat> तो सर दोस्तों अभी आज की डेट में जो आज की डेट में जो रिकॉर्ड ब्रेक हुए हैं, सबसे पहला तो तीन दिन के अंदर फिफ्टी परसेंट का ग्रोथ मिला है MMIT को, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये सब कुछ करने में, ले जाने में बहुत से लोगों ने पहले दिन से शिद्दत से सपोर्ट किया, शिद्दत से MMIT के साथ बने रहे। तो वो आप देखें, ये रेट था पॉइंट वन के आसपास था, वन की वन के भी नीचे था, और और यहाँ पर आ गया सर ये आ, यहाँ पर तीन दिन पहले बारह तारीख, आज क्या बारह है सर? नहीं, बारह आठ, नहीं ये हम लोग बारहवें महीने, हाँ बारह आठ, आठ तारीख बारहवां महीना, जी जी जी।
जी सर। जी सर।
तो आप देखें नौ तारीख बारह महीना ये था आ, दस के आसपास, और दस से सीधा जो है आज गया है पंद्रह पे गया है, साढ़े पंद्रह गया था। तो सीधा फिफ्टी परसेंट का ग्रोथ जो है तीन दिन का है। और ये तीन दिन का नहीं है, इसे अगर आप तीन दिन का मानते हैं तो हम तीन दिन का नहीं मानेंगे। ये ग्रोथ टोटल फिफ्टी परसेंट पीछे जो हम लोग का लगभग दो महीना गुजरा है, ये दो महीने का है, ये दो महीने का फाउंडेशन का काम है, तीन दिन में फिफ्टी परसेंट। दूसरा ये है कि <clears throat> congratulation सभी MMIT आर्मी को, सभी MMIT कम्युनिटी को। आ, आज के डेट में हम लोग लगभग स्टेक रिवार्ड में, जिसके माध्यम से, जिस प्लान के माध्यम से हम ए टी एच को जाएंगे, ऑल टाइम हाई तोड़ेंगे, ऑल टाइम हाई नया बनाएंगे, वो जो प्लानिंग है वो है स्टेक रिवार्ड। तो उस स्टेक रिवार्ड प्लान में एक हज़ार की संख्या को हम क्रॉस कर चुके हैं, और आज ही एक हज़ार की संख्या क्रॉस हुई है, और एक हज़ार से बढ़ के हम लोग एक हज़ार, डॉक्टर साहब हैं मौजूद तो वो फिर एग्जैक्ट फिगर आपको बता देंगे। डॉक्टर साहब आपको मैं को होस्ट बना पाया था जी
सर
जी सर, एक हजार प्रणाम सर। एक हजार छप्पन हो गए सर।
जी एक हज़ार छप्पन, जी बिल्कुल, ऐसा लग रहा है कि आज
आज पचास, आज एट्टी सिक्स लोग नए आए हैं।
जी जी जी, तो ये सर बिल्कुल आपका जो आ, वो कमेंट्री की तरह जो है एक एक रिकॉर्ड नया बताना लोगों को और एक एक बाल पे क्या नया रिकॉर्ड बन रहा है, वो वो then है सर।
सर आप।
तो बिल्कुल डॉक्टर साहब आपका ये सहयोग रहा, हर एक घंटे पे आप चौबीस घंटे एक्टिव रहते हैं, मुझे लगता है हर एक घंटे पे आप बता देते हैं कितनी स्टेकिंग हो चुकी है और कितने एड्रेस हो चुकी है।
जी।
तो बिल्कुल सर, दूसरा ये रहा कि आज के डेट में ही हम लोग फिफ्टी परसेंट तीन फिफ्टी परसेंट अचीवमेंट लिए, fifty percent M I T grow किया है। आज के डेट में ही एक हज़ार एड्रेस को क्रॉस कर दिए हम लोगों ने, और स्टेक रिवार्ड में एक हज़ार से ज़्यादा एड्रेस हो गया, एक हज़ार फिफ्टी सिक्स हो गया है। और तीसरा ये रहा कि आज के ही डेट में टोटल सप्लाई का एक परसेंट स्टेक हो चुका है, टोटल सप्लाई का पंद्रह परसेंट स्टेक होना है, पंद्रह परसेंट का एक परसेंट स्टेक हो चुका है।
जी।
यानी कि इसे अगर हम पंद्रह पार्ट में या पंद्रह वीक का काम मान लें तो एक एक परसेंट हो चुका है, और ये मंथ में एक परसेंट और हो जाएगा तो ये मंथ दो परसेंट, बाकी बचेगा तेरह परसेंट, तेरह परसेंट अगले चार महीने के लिए, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल और मई, सॉरी जनवरी फरवरी मार्च और अप्रैल अगले चार महीने के लिए है। तो <clears throat> चलिए आगे जिस तरीके से वर्किंग चल रही है इस तरीके से पीछे जो वर्किंग हुई है उसके अकॉर्डिंग हम लोग सही जा रहे हैं। मैं बार बार बोल रहा हूँ हम लोग सही जा रहे हैं, बिल्कुल सही जा रहे हैं। तो और वो तेरह परसेंट जो बचेगा चार महीने में कंप्लीट हो जाएगा। तो टोटल एक परसेंट स्टेकिंग सप्लाई कंप्लीट हो गई आज के डेट में, वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसको चल दिखाते हुए चलते हैं जो भी रिकॉर्ड है। अभी हम लोग एक जो चीज से दूर हैं वो ये है कि एक लाख होल्डर्स, एक लाख होल्डर्स होने के बाद आप समझ नहीं सकते कि आपके साथ क्या हो जाएगा। मतलब आप शायद जो ये बोला ना कि इसके बाद कुछ और नहीं करना पड़ेगा, तो शायद यहाँ पे आपका सौ डॉलर और हजार डॉलर जो स्टेक हुआ होगा उसे आप खर्च नहीं कर पाएंगे। ये एक लाख डॉलर जाने के बाद जो क्रांति आएगी, क्रांति क्यों आएगी उसके पीछे और बहुत सी रीजन है, हम वो आपको ब्रीफ करेंगे एक लाख जाने के बाद होगा क्या क्या। फिलहाल हम आपको ये दिखाना चाह रहे हैं कि आज के डेट में हम लोगों ने टोटल <clears throat> ये संख्या है, ये नाइन नाइन फोर डी ये कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है, जहां पर आप देखें एक दशमलव जीरो दो परसेंट टोटल स्टेक हो चुका है। और यहीं पर यहीं से वो देखते हैं डॉक्टर साहब, जो आप भी देख सकते हैं। फिलहाल ये है कि उसके लिए आपको हंड्रेड परसेंट आ, समय देना होगा। यहाँ पे आप जाएंगे तो ये देख लेंगे टोटल एड्रेस पे स्टेकिंग मेथड, समर्पण हंड्रेड परसेंट समर्पित होना पड़ेगा। तो एक हज़ार पचपन जी, एक हज़ार पचपन एड्रेस पे आज ही हम लोगों ने एक हज़ार क्रॉस किया, आज ही जो है एक परसेंट भी क्रॉस किया। और आज के डेट में और क्या हुआ है, हाँ आज के डेट में एक और बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है जो कि फाइनल हो गई है, आज ही के डेट में फाइनल हुई है, BITGET पे लिस्टिंग। तो सर ये पूरे M M I T community के लिए, पूरे M M I T army के लिए आज का जो दिन है ना, बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुनहरा दिन है, क्योंकि BITGET पे लिस्टिंग का जो डेट है वो डिसाइड डेट, मतलब bit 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 BitGet पे लिस्टिंग का वो मिल गया था, बट डेट हम लोग को करना था कि हम लोग अपने तरीके से करेंगे। वो डेट कर रहे हैं हम लोग सेकेंड एनिवर्सरी, मतलब पंद्रह जनवरी को। उधर से हो गया कि आप लिस्टिंग एक्सेप्टेड है, बट डेट अपने तरीके से देना था कि हम लोग कहाँ पे क्या डेट दें, तो हम लोग वो डेट दें जहां पे हम लोग एंजॉय कर पाए, मतलब कि जब हम सभी लोग लगभग डेढ़ सौ लोग कलेक्ट हो एक जगह और उस लिस्टिंग को जो है एंजॉय कर पाए। क्योंकि एम एल एम का मुझे लगता है मुझे लगता है हो सकता है ये गलत हो, एम एल एम का ये पहला टोकन होगा, पहला कॉइन होगा जो BITGET पर लिस्ट हो रहा है। तो BITGET पर लिस्ट होने का मतलब है कि आप समझिए कि BINANCE से थोड़ी सी दूर पे आप हैं, क्योंकि जो टॉप टेन का जो आता है ना लेयर वन उसको बोलते हैं, लेयर लेयर वन एक्सचेंज बोलते हैं, एक से लेके दस तक के एक्सचेंज को। तो वन नंबर संख्या में जो एक्सचेंज रहते हैं ना, एक दो तीन चार पाँच दहा इकाई में, दहाई के अंदर होते हैं, इकाई के अंदर होते हैं, एक से लेके नौ दस तक, तो वहां पे आता है BITGET. तो वो भी हम आपको दिखाते चलते हैं किस एक्सचेंज पे लिस्टिंग की लिस्टिंग फाइनल हो गई है, वो आप देखेंगे कॉइन मार्केट कैप पे। यहाँ पर एक्सचेंज पे जाएंगे तो एक्सचेंज पे आ जाएगा ये आपका BITGET, BITGET. तो ये एक्सचेंज पे हम लोग की लिस्टिंग फाइनल हो गई है। और इसके बाद दूसरा एक्सचेंज का जो नंबर है वो है BYBIT, OKX BYBIT. ये जैसे ही ये लिस्टिंग हो जाएगी, इस लिस्टिंग के पांच दिन के बाद, यानी कि पंद्रह जनवरी की लिस्टिंग के बाद पांच दिन के अंदर BYBIT और OKX का डेट अनाउंस हो जाएगा। तो BYBIT और OKX का डेट आपको बीस जनवरी तक मिल जाएगा कि उसके ऊपर MMIT कब जा रहा है। और आप समझ सकते हैं कि BYBIT और OKX के ऊपर जाने का मतलब है कि धीरे धीरे आप जिधर देखना चाहते हैं उधर की तरफ मूव कर रहा है। और दो हज़ार चौबीस वो साल होगा जब MMIT आपको BINANCE पर देखने को मिलेगा, दो हज़ार चौबीस। क्योंकि जैसे ही ये BYBIT पर आया, BITGET पर आया, BITGET के पे आने के बाद ये अलग हो जाएगा, अनोखा हो जाएगा। Top ten, top layer one के एक्सचेंज के को की इनके इस MMIT के ऊपर नज़र हो जाएगी। तो फिर क्या है कि वो जैसे जैसे हम लोग थोड़ा सा इधर से रिवार्ड प्लान के माध्यम से कोऑपरेट करेंगे, मतलब कि थोड़ा वॉल्यूम बढ़ेगा, थोड़ा <clears throat> staking बढ़ेगी, थोड़ा रेट बढ़ेगा, थोड़ा होल्डर्स की संख्या बढ़ेगी, थोड़ा सोशल मीडिया पे बढ़ेंगे लोग, व्यूअर वगैरह, सब्सक्राइबर, तो ये जो है पॉसिबल हो जाएगा BINANCE पे। और बाकी सब कुछ एक्स, एक्सपेरिमेंट करके हम लोग रखे हुए हैं कि क्या चाहिए, तो जो चाहिए उसके ऊपर तैयारी कर रहे हैं। तो नेक्स्ट होगा BYBIT पे, और बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस, तो वही पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस को जो है ये लिस्ट हो जाएगा BITGET पर, और नेक्स्ट बीस जनवरी को अनाउंस हो जाएगा BYBIT और OKX का डेट। तो सर ये रहा रोड मैप, और ये आज का रहा अचीवमेंट, और ये हम MMIT कम्युनिटी के लिए और MMIT आर्मी के लिए, सुपर थर्टी में रनर के लिए और कोर टीम के लिए आज का दिन MMIT का वो दिन है जो इतिहास लिखने का दिन है। आज के दिन हम लोग इतिहास लिखने की तरफ आगे बढ़ दिए बढ़ गए हैं। फिर भी मेरा ये मानना है कि ज़्यादा मोर एक्साइटमेंट नहीं होना है, ज़्यादा एक्साइटमेंट हमारा हमारा एक्साइटमेंट प्राइस बढ़ने पर नहीं है। हमारा एक्साइटमेंट जो है वो है स्टेक रिवार्ड का परसेंटेज बढ़ने पर। स्टेक रिवार्ड रिवार्ड का परसेंटेज, ये जो स्टेक रिवार्ड आपको दिखा एक परसेंट, ये जब तक दस परसेंट नहीं दिख जाएगा तब तक हमको एक्साइटमेंट नहीं आएगा। रीजन क्या है कि वो दस परसेंट दिखने के बाद ए टी एच को कोई रोक नहीं पाएगा, तो इसलिए मेनली एक्साइटमेंट है दस परसेंट तक। तो अभी हम लोग दस कदम नौ कदम दूर है, एक कदम चले हैं, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। तो आइए सर हम लोग चलते हैं MMIT के परिचय की तरफ। बहुत से नए गेस्ट होंगे अपने साथ, उनको हम लोग बताते हैं कि हम लोग जो चर्चा कर रहे हैं वो MMIT को लेके कर रहे हैं।